तानुवाहि गुरू जीओ, बानी गुरू, गुरू है बानी, वेच बानी अम्रित सारे, गुरू बानी कहे, सेवक जन्माने, परताख गुरू निस्तारे, गुरू बानी कहे, सेवक जन्माने, परताख गुरू निस्तारे, तन वाहि गुरू जीओ, तरवर एक, अनन्त डार शाखा, पुह पत्र रास परिया, यहे अम्रित की बाड़ी है रे, तेन हार पूरै करिया, जनी जनी रे, राजा राम की कहानी, अंतर जोत राम पर गासा, गुरू मुख बिरले जानी रहा, पवर एक, पोह परास बीदा, बाराह ले उरतर्या, सोरा मदे पवन चकुरिया, आकाशे फार फरिया, सहज सोन एक बिरवाय उपजिया, तरती जल हर सोखिया, कह कबीर, होंतां का सेवक, जेन इह बिरवा दिखिया, सहज सोन एक बिरवाय उपजिया, तरती जल हर सोखिया, कह कबीर, होंतां का सेवक, जेन इह बिरवा दिखिया, वाह गुरुजी का खालसा, वाह गुरुजी की फत्ह, अर्म सन्मान योग, गरीब नवाज सचे पाथशा, तान तान सत गरू, गरू गरू गरन साहि महराज, हुजूर दे सजे हुए पावन दरबार दियां हाजरियां पर रही गुरू स्वारी साथ संगत जी ओ, मालक अकाल पुर खुआई गरू जी ने बक्षिश किर्पा कीती है, सत संगत रूप वेच गरू दरबार वेच जुडब इठन दाए सुपाग समा पासबना नू प्रापत होया है, महराई दी अमरत मैं पावन बाणी दे पाठ, सत्गरू दी पावन बाणी दे शब्द की रतन गुरू सुवारें पासब आप जी ने बड़ी कागरता अद्ब सेथ सर्वन कीते हन। महराई दी बक्षिश कीती हुई मात बोद समरत्था मताबक, रुजाना देना दिवाना वे चापां सत्गरू दी अमरत मैं बाणी बिच्चों, पगत कबीर साइब जी दी बाणी नू लड़ी वार वेचारन दा यतन कर दे हां। इससे लड़ी तैताप जी ने हुने ही राग रामकली दे वेच्चों, पगत जी महराईदा उचारन कीता हुया पावन शब्द पाठ दे रूप वेच सर्वन कीता है। सत्गरू दी पावन बाणी दे वाक वाक टीका कारा ने गुरू दी बक्षिश नू मान देया हुया, जीवे सत्गरू दी बाणी नू समझया, उमे उनना दे अर्थ करके, टीके करके, स्टीका बनाके, उस दे अर्थ पाव बाकी संगत नू लकाई नू समझया उन्दा, आप डिया लिखतां दे राई यतन कीता है। पर जिस मनो अवस्था वेच, जिस वलवले दे नाड, जज़वे दे नाड, जिस पावना दे नाड जा, जिस चीजनू मैसूस कर देया। बाणियों चारण करनवाले महा पुर्खा ने बचन कए हाना, उस वलवले तक पहुंचना, उस जज़वे तक जाना जा, आपने अंदर उहो जा एहसास पैदा करना। ये बड़ी बड़ी बक्षिश दी गल है बानी दा अर्थ, उन्ना मा पुर्खा दे कए हुए बचन दा अर्थ, ता उत्वों तक जाके ही पूर्ण रूप वेच समझे आ जा सकता है। पर फिर वी जब लग दुनिया रही है, नानक केश सुनिया है, केश कई है। नेक बचन कहीं दे रहना चाईद है, सुन दे रहना चाईद है, तिना पुर्विचार करदे रहना चाईद है। एक राई मातर किनका मातर बचन वी मनुख दी बुद वेच वास जाए सुर्थ वेच वास जाए ता मनुख दे पार उतारे यते पले दा सबाब बते कारण बन जानदा है सो इस मुबार्क बचन वाप जी ने सरवन कीता है पगत जी महराज सर्व वे आपक परमेशर वाई गरूदा नाम राम वर्त देहन हालां कि उनने अपने मुबार्क सलोकां वे चगे फरमाये राम कहन मैं पेद है ता मैं एक बीचार सोई राम सबै कहन सोई कव तकहार कबीर राम राम कव कह बे माहें बेग एक एनेका मिल गया एक समाना एक कबीर जी महराई दे इन दो सलोकां ने शपष्ट कर देता है कि कबीर जी माराज किस राम दी उपाशना करदे हन किस राम दे पुजारी हन किस राम नो त्यांदे हन किस दा जिकर उबार बार अपनी बानी विच करदे हन बभीक दार तोंदे पशान को कि देने हो सकदे शब्द हूब हूँ मैं ओही वरत रहा हूँ जो किसे अपने प्यारे इश्ट दे लई किसे अवतार दे लई उना दे पगते जान उना दे पैरो कारवर्त दे हन पर मेरे अंदर एक वक्री पशाण है एक समाना एक लोक उसनों जब दे हन जो एक स्रीर तक मैं दूद है ते मैं उसनों जब दा हन एक अनिक के मिड़ गया जो एक को के अनिक संसार दे वेच वे पेन समाई दे वेच संसार दे अंदर बिराजमान है रम्या होया है रमत राम सब रहो समाई मैसे सर्व वे आपक वाई गुरूनो सदा ही जबता ते अंदा ते चेते करदा जदो राजा शब्दोन दे राम दे नाल वर्त देन तो उसना मतलब है ज़सदा हुकम ज़सदी सत्ता कुल काईनात होते चल दीए ज़सदा राज सदीव कालते अटाल है ज़सदी वे आखिया सेब दी बानी वेच होई है को हर समान नहीं राजा एप उपत सब देवस चार के चूठे करत दिवाज़ा दिवाज़ा दा मतलब उन्दा है वखावा सु कबीर जी माराज ने असल प्रभु सता संपान ताकत परमेशर नो मने है उसे नो सर्व वे आपक मन के राम के ते कहीं दे हन जानी जानी रे राजा राम की कहानी हे पाई मैं जान लेई है कहानी दा अरत हुंदा है ऐसे सर्व वे आपक ताकतवार हुकम दे मालक परमेशर दे नाड जेड़ी सांज दी वस्त है मैं उदा पेत पाले है मैं उसनो जान ले है एक कहानी ए रमज मेरी समझ वेच आ गई है कि जो सबना वेच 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 आप काया ते जिस दा होकम कुल काइनात वेच है उस वाई गुरू दे नाड उस परमेशर दे नाड जड़ी सां जो किमे बन दी है ते किस तरह बन दी है इस रमज नो इस गुजे पे इतनो इस कहाणी नो मैं जान ले है इस नो मैं समझ ले है जै मैं इस शब्द आपां आम ही अपनी बोज चाल वेच वर्त देया कोई गल कोई पुलेखा दूर हो जाए गल पूरी शब्ष्ट साननो समझ ले चाल आपां केंदे मैंनो होन सारी कहाणी समझ ले चाही पी गल कीए पावेय के ओ साड़े वास्ते जो बीती होई है जो साड़ी समयतों परे सी जीदे बारे साड़े अंदर पुलेखे सान परम सान साननों गल ओर सी ते होर तरां समझ ले चाही सी जदो द्या पूरा पेत साड़े सामने खुल जान दावदियां गुंजणां खुल जान दियांने गल साफ ते शपश्ट हो जान दिया आपां कही ने होन मैंनो पूरी कहाणी समझ लेच आई ठीक उसे लेज़े वेचे समावरे दिवरतों पगत कवीद जी माराज ने की ती केंदे होन मेरे अंदर पेत खुले होन सारी यां गुंज़ां दूर हो गईयां ए डूंगे पेत ते रमस दी गल होन समझ लेचाही कि उस परमेशर वाई गुरू दे नार सांज जीवदी केमे बन दी है ते केमे बना के रखी जा सकती है केडियां चीज़ां दे वेचे सहाय कने फिर नार ली फरमां दे ने केंदे हन अंतर जोद राम परगासा गुर्मुक बिल ले जानी अंतर दा मतलबे रिदे वेचे जदो अंतर दी गाल लाएगी ते इस दार्त है आपने वजूद वेचे ते वजूद दार्त है जो मेरी पशान जो मेरे अंदर चेतना है ओ मेरा वजूद है इन्हों अपा आम सिंपल पाशा चे कह देने स्रीर दे अंदर सरीर पीतर इस दा सरीर पीतर दा मतलब होंदा है अभी मेरे अपने वजूद मेरे अपने चिंतन वेच चेते वेच जो मेरे सरीर दा अदार है चिंतन, चेतान सता उदा पेत पाल लेना उन्हों अंतर कहीं देने मेरे अंदर एगल है उनों अंदर गाल दा मतलब की है शारा साड़ा सरीर वाली होंदा है पर उस दा पावगी होंदा है ये मेरे चेतान ना अपा किने ना भी मेरे हाला कि ऐसी एक के मौावरा वरत दें भी फलान ने टेट वे ची गाल नी रही दी उनों गला टेट ची नी होंदिया दिमाग ची नी बुद्धी ची नी ख्याल शक्ती ची नी पर जदो उसी सरीर दे के से आंगदा भी ना लाइने है तो दा मतलब ये होंदा भी इदे अंदर इदे पीतर गाल भी ये नूं जार नी सागदा बरदाश्त नी करदा गाल नूं सुनके समझके जानके उन्हों जर लेना उन्हों अपने अंदर जगा देनी स्पेस देनी संबन वास्ते ये वी एक बड़ा बड़ा होनर है बड़ा बड़ा गोन है तो उसी शब्द पामे होते टेड़ वर्त देया शब्द पामे सरीर दे किसे आंगदा वर्त देया पर इशारा ये होन्दा है पि एदे अंदर ये गाल गुजी नी रही दी जाए जारनी पाउदा जाए नूँ अंदर टका नी पाउदा छेती छेती दुज्या नाड सांजी कर लेंगे तो सारे इशारे जेड़े ने इशारे मातर गला होंदिया ने उनना दे पावर्त समझने होंदे ने बुलियां दे महावरे होंदे ने उनना महावरे यां दे पिछे जड़ा पाव होंदा है उन्हों समझे बिना बोली दे असल अर्थनों नहीं समझा जा सकता सुग्रीब नवाज कहीं देने अंतर अंतर कि थे? मनुक दिवजूद विच चितान सता विच जोद जोदा मतलब हुनदा है परकाश दीवा जगदा है ओ की करदा है? लाइट जगदीएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए आंतर आत्मे विच प्रकाच चाननों जाणा अंदर दे परमदूरों जाणे अंदर दे पुलेखे मिट जाने जिना पुलेखियां दे कारण मनुख पापनू पुन समय दै पौंडू पाप समय दै हार चीज रालगड कर ले उन्हों हनी रहे हनी रहे हनी रेदे विच आपने प्रवार्दा जीवी कर दी यां बुरुआं विच खड़ा होवे बार वारते आपां पोच दे काउने भई दू हो कहेगा भी तुसी बेनो प्शान देनी मैं आपां मैं तो आड़ी टबर दा जीए है तो आड़ा रिष्टेदार हाद दो गई पोजे गिला भी करे ते आपां अगों केड़ी गालना रोदा जवाब देने है मैं तेरा चेरा नहीं वेख्या अवास तो प्शान है मैं इनू क स्वाल क्यों ना करां भी तू को ने असी ओधी आवाज तो उन्हों पशान देया भी अच्छा तू फलाना है और वेखो है ने रहा है अपना बंदाई जिन्हों जीदे नाल सी रेने कही वरो भी बेपशान हो जानदा है जिस साचनों असी जान नी पाए जिस साचदा असी बेखिया ही नी जीदे नाल सी हंडे नी जेस दी पशान पहला ही नहीं तो आनों पी कहुण है ओ उत चिटे देन वेच भी ओ बंदा जिस बारे असी सुनया हो वे जिस बारे असी पड़े हो वे जिस बाबत असी गल्ला कर दे हो ये पी साड़ा एक फलाम मितर है फलाना पश्ते दारे फलानी जगाते रहींगा है दो पैर लगी हो वे उसाड़े कारवालनों तो रहा है पाउनों में पोछलां के तो कौने तो सानों अपना नांदसेगा फे साड़े दमाग चिगा लाएगी अच्छा इदिया तैसी रोज गल्ला कर दे हैं करे यो है बड़े चे चीजनों तुसी तक्या नहीं पहला जिस दी पशान साड़े अंदर नहीं टिकी होई ओधी पशान करवाउन दी जगत जड़ी है ओधी यां गल्ला ओधे बाबत का ये बचन जड़ी दमाग वेच गालोदे प्रती टिकी है उसा एक उन्दी है गुरू सानों साच दी गाल साची विचार दिनता है ठीकी होड़ी होडी होड़ी होडा सुरूप सड़े अंदर टकाऊँ दे अपि साचा है तीस ह्यों देग होले मैं एक उन्द्र प्रापत कर लें दे है फिर सानों दी पशान आ जान दी फिर उगएर नही रहीं दै पिर सड़ा आपना होचान दी ई शूट पर ये गुर का रही माहें दिखाया था पर ये ताद उन्दाई जे अंदर चाननो वे अंतर जोत राम परगासा सरवे आपक वही गुरू दी हस्ती नू मैं आपने अंदरों ही टोले आ आपने अंदरों ही पाले आ पर हजूर केंदे गुर्मक विरले जानी विरले हन पाई गुरू दे सानमकों के जिड़ने आपने वजूद विचों उस सरवे आपक सता ते जो तनू जानिया है पर शानिया है बहुत विरले हन विरले दे दो अर्थने ए Camera विरले नाई करे पेवजे लोका दियां पीडा नहीं हो दिया जे हे लोका दियां पीडा नहीं हो दिया ते दुजी गल जे में आत्मा बोट जीनुवना दे चेले अनांदने क्या एक वार कि इन्दे तुसी इन्ना सचा उपदेश संसारनो दिन्ने ओ इनने तातवेता जीवन दे साचनों तुसी जान दे हो आतमा नान तुसी पाया है कि इन्दे मैंनू बड़ी हरानी होंदी है जदो तुआडे को लाई दे ते बड़े गिनती दे बंदे होंदेने तुसी जित्थे भी जानने हो कोई पीड़ा नहीं लग दे जेड़ी चीज तो तुसी लोका नो रोग दे न प्यों आ ना करो आई थे ना जाओ आ काम ना करेो जो दो दर चाहत मारी दिये भी तो आड़े उप देश दासर के ना कोई ऐ लोका दे ते हराननी हों दी होते ते मैं फुल्रा लगिया हो दी हैं पीड़ा ही पीडा ने लोग ही लोक ने जितधे तुसी हो वो ते nessa हो जी पीडंी जितधे तुसी रोको ते ओंPlus वट्डी पीडो वे एक वर साढ़ दे मान चाहूं दाना जी वेक खो पता ने लोक गुरू दी गाल के उन्ही सुन दे मातमा दी गाल के उन्ही सुन दे वह नांद ने कया उनन दा परमसेवक सी उनन दे नाल रहा इन बाड़ा जी मैंनो ये गाल ले पे एता जी तक समझ नहीं है बेस तरह क्यों वापर गा बड़े सिद्धे जे शब्दां वेच मातमा बोद ने कया एक नियम एक विचार सदा अपनी बोद वेच वसाके राखा नांद स्याने लोकां दी कदे पीड नी उन्दी ते पीड च्याने लोक कदे नी जान दे स्यान प कमाउनी पहिं दी ये पीड वेच स्यानपदी कोई नी सुन दा उते एक नूवे के दूजा आया है दूजे नूवे के तीजा है तीजे नूवे के चौथा आया है जे मार्ग पंडत गए पाश है परीवी ये कवकड काटी राम की पंडत ने क्या इदर नूपाणी देो पिन्ना का उखा काम है उ बार दे मेटीरियल नाल नी बढ़ना इदा मटीरियल खुद अपने अंदरों तो अनू इदी प्रोडक्शन करनी पैनी दयाउदारी नी मिलनी संतोख गौंडियां कोडों नी मिलना जात ते साथ केसे दुगान ते बजार चोनी लबना इदी प्रेक्टिस करनी पैनी अभियास करना पैना है आपनी सुर्त आपने मानना रोजी तो अनू दोचार होना पैना इनना कठन काम करन वाड़ा ये जिन्हें उपैनना सोख है कि जड़ा दुजा जिन्हें उपैनना है वो सोख है जिड़ा देही ता की है जिनने स्रीर तक सीमत रहना है वो काम सौख है कि जड़ा आत्मा तक पहुंचना है काम वो सौख है बंदा पाज़दा ही अपने आपनों बदरन तो है नेज़दी उते जड़ा तरमलागो हुंदा है वो बड़ा कठन हुंदा है कि पिणा कर्म कान्ड ता मार्ग हूंदा भड़ा सूखैन हूंदा पाम कटनाई भी हुए बंदा उनू देखा देखी कर लेंगा उथी तो आनू ब्रीक सुर्त दी लोड नहीं पहिए लेख दी लोड नहीं पहें नहीं उते तुसी बस पीड है तुसी ओदे ची शामल होना हो गए ते पीड अपने आपने आपनो सार्टिफकेटे दें दीए वे को जी एने लोग गल्द केंए वो सख दें इने लोक मूर्खने जी तू कल्ला से आने ओ कल्ला पामे लाक से आना हुए पर पीड समई दिये जिते बहुते लोक हाना उस आने ही हुंदे हम बस ए फर्क है गरीबन वाद सचे पाथशा जिदू विरले जानी दा गाल कर दे हो दा मतलब है पीडतों हटके ये नेजदा प्रोसेस है नेजदा सफर है सेल्फ इंप्रूव्मेंट है आपने आपनार संगार्श है जिनी नाम ते आया गए मशक्कत का हाड़ एक कालणा दा मार गए इस करके विरले जाने इस पासे तुर्देन और जिड़े तुर्देने विरले जानदा दुज्जा पावे है यो इंप्रोटेंट ने महतव पूरण ने पंच परवान पंच परदान पंचे पावें दरगहमान पंचे सोहें दर्राजान पंचा का पंचदार थै स्रेश्ट सुरंब दिवाक विच कहीं दे उस मुए पियत समझाया तरवर एक अनंत डार शाखा पहुप पत्र रस परिया ये अम्रत की बाड़ी है रे तिन हर पूरे करिया तरवर एक जिवे एक रोख है उदिया ने का अगे टानिया ने फिर उन पते लग देने किनने फोल पई देने फिर फड लग देने उनना शाखामा टानिया दे वेच पतेया वेच फुला वेच फडा वेच रास परिया हुए कबीर जी माराज केंदे संसार दा संसार एक कोई रोख है पाब ब्रम ही रोख है चेतन सता ही ओ मूड है जिस वेचों वेप इन तरह दे पदार्थ ते जीव दी उतपती हुई है जिमें एक रोख देनार रोख एक बजवी चीज है किनने अटानिया ने किनने पते ने किनने फोल ने किनने फड ने एक रोख नो लगे हुए उस सारा कुछ मिडा के ही एक रोख बढ़े है तो दे चे रासा है इसे तरह इस कुल संसार कुल मखलूक कुल काइनात एक बजवा रोख है इद चुब पे नता है मनुखां दिया शकलाई नहीं रालनागी है सुबा नहीं रालनागी पिर जड़े खिते चे रालनागी है उनना दिया बोलिया उनना दे पेरावे उनना दे रस्मो रिवाज उनना दे रालन सेंड अलाग लाग है सब एक मनुख जाती दे वेच इन पेद है किन्ने तरह दे जीवने इस काइनात वेच जीव जन्तों ने अन गिन्त गिने ही नहीं जा सकते अन गिन्त किन्ने चेतन तरह किन्ने जड़ हर एक चीज़ दा मूल की है ब्रह्म चेतन सता एक करते वेच उन सारा उपजयाव या संसार और इन सारे अंदे अंदर जीवन जोत ही कोई है सब मैं जोत जोत है सो एतिसदा चानन सब मैं चानन होए गुर्सा की जोत पर गटो गरीब नवाज किन्दे ने पोप पतर रस परिया ए अम्रत की बाड़ी है तिन हर पूरे करिया उस हरी प्रबु ने यसनु सिर्जे ए जगवाडी मीरा प्रब माली सदास माले को ना ही खाली ति हजूर दी दृष्टी कहीं दी है इदे चानन दी है इदे वेचान दी अम्रत दी है जदों तो आडीर साई उस ब्रामता को उन्दी है तो अडेली है संसार अम्रत है जदों तो अडीर साई वाशना ता कहते तो अडेली है संसार जैर बिक है नरक है दुखां दा कार है तकलीफां दा मंजरे सजा कटन आये होए हाई थे जदों वाशना ता कहां तान जैर पो उगलाए हाँ जदो चेतान सता तक सुर्थ गई तान अमरत हो गया सैफ फरमाँदे ने पवर एक पुह परा सबीदा बारह ले पुरत रिया कभीर जी ने दूजी उदार रंदे तिकें दे तुसी एक पवरे नो वेखो इब मानो एक फोलदिया बारह पंखडिया ने फोल खिड़िया होय है पवरा उस फोलदे मकरांद रासवेच कार ले से जितों पंखडिया दा तालमेड बनदा है जिते सारिया पंखडिया दा मूल जुड़िया होय है उते आके बैठ़दा है उदा रास पीनदा है उस फॉलडी सुगंद मानदा है उदे रूप दा नानद लेंडा है और कई वारो दे रास वे चेंपना मुगद हो जांदा है इन्हा अपनी सुद पूल जांदा है पी फॉलड़ियां पंखण़ियां सूरज द्यास्तो उनड़ बांदो जान दिया ने पवरा अपना पबलीन कुर्बान कर देंदा है उस फूल दे रास्ता कबीर जी माराज केंदे ने इसे तरह हे पाई ये संसार जगत रूप फूल दे वेच अनेक पांत दा पसारा है रूप रांग अकार हर तरह दे रासने स्वादने पर जिस गुर्मुक दा मानपवरा बन जान दा है उस सर्व संसार दे अंदरे वेच संसार तुम देख दे एहर का रूप है रूप नदरी आ है उस जगत रूप फूल दे मकरांद रास पाव ब्राम चेतन ब्राम साच प्रमेशर दी जोत उदे नाल अपना तालमेड बनाओदा है साज बनाओदा है फिर अगला बचन किया कहने लगे सोरा हमदे पवन चकुरिया अकाशे फर फरिया केंदे तुसी अकाश वेचे क पंचीन वेखो इस सार्दी वाशना नू आपने आत्मक सुर्थ इसे तरह जिडा मनुख इस संसार्धी वाशना नू आपने आत्मक सुर्थ दे खंबा नाल पशांता का पौँधा ए वो अतमक मंडलदियां उड़ारियां मार लेंगा जिडे नकारा होंदे ने जिडे ना वाशनवा नाल कोल नी पौँधे लड़ने पौँधे ने पशां नी तकेल पौँधे नाल खेड़ना नी आउदा जिनन वो जमीन दियो ते रिंग दे रही दे वो काश दियो चाई पाब वो सहज अनांद वस्था दा लाहा कदे प्राप्त नी कर पाऊंगे सुगले बचन वेच कबीर जी माराज के देने सहज सुन एक बिर्वा उपजेया तरती जलहर सोखेया जलहर बदल पाणी नो के पाणी दा सुमू किन्दे हिर्दा तरती है एदिच पाणी खड़ा है उन ज्यादा पाणी दे वेच वी कई वार बूटा जा रोख जड़ा है उन नेस्तो नबोधो ज़ंगे पाणी देते हैं फसल परवान चड़ दी है जल्बिन शाख को मलावती उपज़े नहीं दाम पर एक दूज़ा पैलू भी है ज्यादा पाणी भी वेसल तबाह कर दे दे पाणी चे खड़ा वया रोख अंदरों जड़ां करके गड़ जानदा है ते तबाह हो जानदा है ऐसा भी होनदा है पदार्थक लोड शरीर नो पाढ़ दिये लोड जदो लोब बन दिये समझो पाणी खलोन लगते है सुर्त पलीद करेगी अंदरों बंदेनों खंड़ते तबाह करेगी ओही पाणी जड़ा शरीर नो पाढ़ दा है जदो खलोन लग पहे, स्टा कोंड लग पहे मान सदकार ते रिस्पेक्ट कि बंदे नूँ शाबाश है कि इसे नूँ सदकार देना एक तरह दी शाबाश है एप्रिशेट करना एई सदकार मनुक दी आत्मा नूँ पलीत भी कर दा है जदो खलोन लग पाई मैं जदो बंदे दे अंदरे हवस बन जान दी सतकार ही मिले जी मैं गल्त भी होँआ ता मैं रिस्पेक्ट दे दू समझे बंदा तबाह हो रहे जनी कोई भी चीज है वो जीवन लई लोडीन दी ते है पर उदी एक मातर है जदो चीज रोखन लाग पाई न जदो दूजा पहिलू बंदा छट दे वे तो नुकसान दा एक हो जानी गरीब नवाज महराज कहीं देने ये पाई सहज सोन अंदर सहज टकाओ सोन अफोर पैड़े विचारां तो मुक्ती हो जानी पहड़े ख्यालाँ ते फूरनेया तो रह तो जाना मानी ये समझो एक रोख है जिदा तो अट्डे अंदर पैड़ा हूंदा जी दी शाहत उसी मान दे पर ये तरिशना दे पाणी छी नी ओग सागदा तरिशना दे पाणी छी जीना नी रह सागदा करके तरिशना दा पाणी हौली हौली सोक गया इरुख पदार्था नू मान देया होया सैज ते विशेव कारा तो दे फुरनेया तो मुक्ती वाली वस्था अंदर पैदा हो गई पखीर ते फुरमांदेने कै कबीर हो काका सेवक जेने बिर्वा देखिया कबीर जी कें दे मैत ना रभी प्यारे आंदा पाई सेवक हां दा सहाओना दा आधर करदा हां सतकार करदा हां जेडे अंदर दे अडूल अते पैडे फुरनेया तो रैत जीवन दी शानू मान दे हम सैब किरपा करण शवत दात पाव जीवन दा हिसा बने महराज होया पुलांदी खिमा बक्षन अद्ब सायद गुरू फते नार साज बना ये वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते